नमस्कार, आपका स्वागत है desh-pardesh samvad चैनल में। आज हम बात करेंगे Sri Lanka की आड़ में अपना एजेंडा चलाने की कोशिश करते चीन को भारत ने जमकर लताड़ लगाई है और उस पर आई चीनी प्रतिक्रिया के बारे में। Hambantota बंदरगाह में चीनी जासूसी पोत Yuan Wang-5 के लंगर डालने के मसले पर भारत और चीन के बीच उपजी तल्खी अब सबके सामने है। Colombo स्थित भारतीय दूतावास ने शनिवार 27 अगस्त को अपने ट्विटर हैंडल से Sri Lanka में तैनात चीनी राजदूत को जमकर खरी खोटी सुनाई है। Sri Lanka में चीनी राजदूत क्यूई जेनहोंग ने अपने हस्ताक्षर के साथ श्रीलंकन गार्डियन के 26 अगस्त के संस्करण में एक लेख प्रकाशित किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि Sri Lanka अपने उत्तरी पड़ोसी से आक्रामकता का सामना कर रहा है। जाहिर सी बात है, उत्तरी पड़ोसी से उनका आशय भारत से ही है। इस पर पलटवार करते हुए चीनी राजदूत के बयान को भारतीय उच्चायोग ने राजनयिक शिष्टाचार का एक उल्लंघन बताया था। भारतीय उच्चायोग ने कहा कि हमने चीनी राजदूत के बयान पर ध्यान दिया है। भारत के बारे में चीनी राजदूत का नज़रिया उनके अपने देश के व्यवहार जैसा हो सकता है, पर हम उन्हें विश्वास दिलाते हैं कि भारत बहुत अलग है। उच्चायोग ने कहा कि अस्पष्टता और कर्ज के साथ में चलने वाले एजेंडा अब एक चुनौती से बन गए हैं। भारत ने पहली बार ताइवान का जिक्र करते हुए चीन की दुखती रग को भी छू दिया है। ताइवान जल डमरू मध्य में चीन द्वारा किए जा रहे विनाशकारी हथियारों के जमावड़े का उल्लेख भारत ने किया है। Colombo स्थित भारतीय उच्चायोग के ट्वीट्स पर ग्लोबल टाइम्स ने अपनी प्रतिक्रिया दे दी है। बता दें कि ग्लोबल टाइम्स चीन सरकार का एक मुखपत्र है। 29 अगस्त को प्रकाशित एक लंबे चौड़े लेख में दावा किया गया कि ताइवान जल डमरू मध्य में उलझे रहने का यह मतलब नहीं है कि चीन दूसरे मुद्दों पर समझौते कर लेगा। कुछ चीनी विचारकों ने तो यहाँ तक कह डाला कि कुछ एक भारतीय राजनीतिज्ञों का यह एक काल्पनिक भ्रम है कि ताइवान मुद्दा उछालकर सीमा विवाद में चीन को झुकाया जा सकता है।
दूर की कौड़ी लाते हुए national strategy institute Tsinghua university के रिसर्च डिपार्टमेंट के डायरेक्टर क्वीन फेंग ने कहा कि ताइवान पर सवाल उठाकर कुछ भारतीय राजनीतिज्ञ एशिया पैसिफिक क्षेत्र में चीन विरोधी अमेरिकी रणनीति के साथ साथ चलना चाहते हैं। बता दें कि चीन भारत प्रशांत क्षेत्र को एशिया पैसिफिक रीजन ही कहता है। फेंग ने ग्लोबल टाइम्स से कहा कि भारत को समझ लेना चाहिए कि अपनी संप्रभुता और मूल मुद्दों पर चीन कतई समझौता नहीं करेगा। केवल ताकत की भाषा ही समझता है चीन। चीन को उसकी ही भाषा में जवाब देने का समय अब आ चुका है। चीन के आक्रामक तेवर लंबे समय से भारत सीमा पर देखता हुआ आ रहा है। ताइवान जलडमरू मध्य की घटनाएँ भारत के लिए सबक जैसी ही हैं। चीन की बेचैनी तब और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी जब अगले माह अक्टूबर के मध्य से उत्तराखंड के औली में भारत की और अमेरिका की फौजें संयुक्त युद्ध अभ्यास करेंगी। औली के पर्वतीय श्रृंखलाओं में यह युद्ध अभ्यास लगभग दस हज़ार फीट की से ऊंची पर्वत मालाओं पे किया जाएगा और वास्तविक नियंत्रण रेखा से यह क्षेत्र लगभग पंचानवे किलोमीटर ही दूर है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए और हाँ, इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।